तो यह सवाल देने का मतलब भी आपको समझते हैं कि बेफूफ आफ है ना देखे 217 की पावर 413 यूनिट पूछ रहा हूँ ना तो हमें इन डिजिट से कोई लेना देना नहीं है हमें सिर्फ यूनिट डिजिट से लेना देना है पहली बात कि यूनिट डिजिट से निकलता ह है बाकी डिजिट से कोई लेना देना नहीं होता है साथ में जब हम साइकली सेटी की बात करते हैं तो पावर्स में हमें केवल लास्ट टू डिजिट चाहिए होती है ठीक है यह नेसरी चीज़े मैंने हटा दी तो एक्चुल में जो क्वेशन है वो यह है कि 7 तो पावर 13 इ जो साइकलिसिटी होती है वो होती है आपकी 4 की 2 की साइकलिसिटी 4 की होती है 9 और 4 की साइकलिसिटी 2 की होती है ठीक है तो एकॉर्डिंग लिए मैं लिख रहा हूं 13 को अगर आप 4 से डिवाइड करते हो तो एक रिमेंडर आता है तो यह एक्सप्रेशन 7 to the power 1 type का होगा इस 4 to the power 24 यह even दिया हुआ है तो यह 4 to the power 2 type का होगा 2 to the power 12 है 12-4 से डिवाइड हो जाता है यानि यह 2 to the power 4 type का होगा बस खतम हो गया question तो 7 to the power 1 type का number 7 में एंड करेगा 7 to the power 1 के बारे में सोचो जाब आप 9 to the power 1 type का number 9 में एंड करेगा 4 to the power 2 type का number 6 मेंड करेगा 2 to the power 4 type का number भी 6 मेंड करेगा इसका product आपको 6 दे रहा है इसका product आपको 3 दे रहा है और इन दोनों का product आपको 18 दे रहा है यानि unit digit क्या हो गया 8 हो गया इतना असान सा वाल था तो बड़ा सा expression देखे आपको डराने की कोशिच करते हैं अगर आपको fundamental चीज़े clear है तो आप क्यों डर होगे है ना डरना नहीं है आपको question देखके समझ के answer मा करना है